हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि आपको पता है कि शाम को पाँच बजे की आपकी क्लास जो चल रही है GK gs S.St, यही सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे देख रहे हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पहली बात तो आपके सभी एग्जाम्स में काम आ जाएंगे अगर आपने मल्टीपल एग्जाम्स आप अटैम्प्ट करने जा रहे हैं तो। सेकेंड थिंग, SUPERTET में काफ़ी ज़्यादा वेटेज रखते हैं। एंड थर्ड थिंग कि उसके पहले अगर आप UPTET देने जा रहे हैं, CTET देने जा रहे हैं, तो उसमें भी ये सारे क्वेश्चन क्लैश करते हैं। तो यानी कि आपका एक ही क्लास में कई सारे एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस मिल जाते हैं, कॉमन क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट किए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस डेली की तरह ही होंगे। स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा आज आपको यहाँ पे जियोग्राफी और बाकी कुछ gk के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। भारत में किसने आमदनी पर कर की शुरुआत की थी, यानी कि जो इनकम टैक्स होता है, जो आपकी इनकम पर जो टैक्स लगाया जाता है, उसकी शुरुआत भारत में किसने की थी? William Jones, Lord Macaulay, James Wilson, Charles Wood. और इस क्वेश्चन के लिए आपका जो सही आंसर होता है वो हो जाता है option number C, James Wilson ने सबसे पहले भारत में आमदनी पर कर यानी कि इनकम टैक्स की शुरुआत की थी। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी है, मैंने जैसे पहले ही बताया कि भूगोल से आज ज़्यादा प्रश्न रहेंगे। नील, मिसिसिपी, राइन, रोन। सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी। और इस प्रश्न के लिए जो आपका सही उत्तर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, राइन नदी विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदियों में से सबसे टॉप पर आती है। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन हैं? अलबरूनी, अलमसूदी, अल इदरिसी या फिर अल याकूबी। बहुत ही प्रसिद्ध किताबुल हिंद, हिंद, तो ये आपका जो सही उत्तर होता है, बिल्कुल जितने भी लोगों ने गेस किया ऑप्शन नंबर ए अलबरूनी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देख लेंगे। ये एक भौगोलिक ग्रंथ है। किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य कभी अस्त नहीं होता, यानी कि जब गर्मी का सीज़न आता है, मौसम आता है, तो वहाँ पे सूर्य अस्त ही नहीं होता है। टैगा प्रदेश, टुंड्रा प्रदेश, सवाना प्रदेश या पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश। चलिए देख लेंगे। सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, टुंड्रा प्रदेश में जब गर्मी का मौसम आता है, गर्मी की ऋतु आती है, तो सूर्य अस्त नहीं होता। और दूसरा प्रश्न वैसे ही है कुछ, किस प्राकृतिक प्रदेश को शीत मरुस्थल यानी कोल्ड डेजर्ट कहा जाता है? ऑप्शंस वही है आपके, बस लास्ट वाला ऑप्शन चेंज है, भूमध्य सागरीय प्रदेश। और सही उत्तर इस प्रश्न के लिए भी होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, टुंड्रा प्रदेश ही हो जाता है। बढ़ेंगे हम अगले प्रश्न की ओर। किस देश में सबसे पहले पेट्रोलियम का उत्पादन हुआ? रूस, ईरान, सऊदी अरब, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका।
सबसे पहले पेट्रोलियम का उत्पादन कहाँ हुआ था? तो बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में। आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाता है। देखेंगे इसी के साथ हम अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से किसे भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? मुंबई, कोयम्बटूर, कोयम्बटूर, कानपुर, अहमदाबाद। भारत का मैनचेस्टर, सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। और आपकी SCERT की बुक्स में उत्तर भारत का मैनचेस्टर मेंशन है, तो वो भी आप ध्यान कर लीजिए। अगर पूछता है भा-, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तो वो कानपुर को कहा जाता है। SCERT की बुक में है, क्योंकि सर्ट की बुक में, तो वो आपको मैंने यहाँ पे बता दिया है। UPTET के लिए अच्छा मतलब इंपॉर्टेंट रहेगा। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? और दूसरा प्रश्न वही है कि भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है। मतलब पहले प्रश्न में आपको जो इंडिया का मैप होता है वहाँ ऊपर से लेके नीचे तक का, कश्मीर से कन्याकुमारी तक का पूरा जो है आपको बताना है लंबाई, और दूसरे वाले प्रश्न में आपको इस तरह से लंबाई बतानी है। चलिए देख लेते हैं सही उत्तर क्या होता है। तो भारत की जो उत्तर से दक्षिण की लंबाई है वो है 3214 किलोमीटर। और बात करते हैं पश-, पूर्व से पश्चिम की लंबाई की, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए 2933 किलोमीटर। इसको आप याद कर लीजिए, जब आप भारत का भौगोलिक विवरण पढ़ते हैं भूगोल में तो उसमें ये सारी चीज़ें सबसे पहले आपको मिलती हैं। और साथ ही साथ एक प्रश्न मैं आज के लिए आपको दे देती हूँ, क्योंकि सबसे इससे पहले भी आपको जो चीज़ पढ़ने को मिलती है वो मिलती है कि भारत का संपूर्ण क्षेत्रफल कितना है। अपडेटेड जानकारी आप कमेंट में जाके कमेंट करिए, आपको पता है या नहीं। चलिए देखेंगे अगला प्रश्न। सियाचिन क्या है? भारत और पाकिस्तान के बीच रेगिस्तान सीमांत क्षेत्र, भारत और अफगानिस्तान के बीच सीमांत क्षेत्र, भारत और म्यांमार के बीच सीमांत क्षेत्र, या भारत और पाकिस्तान के बीच हिमनद सीमांत क्षेत्र। सियाचिन, सियाचिन ग्लेशियर सुना होगा सभी लोगों ने। चलिए देख लेंगे सही उत्तर क्या होगा आपका। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भारत और पाकिस्तान के बीच हिमनद सीमांत क्षेत्र सियाचिन है। और अगला प्रश्न उसी से रिलेटेड है कि सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर किन के मध्य झगड़ा है? भारत और पाकिस्तान, भारत चीन, भारत नेपाल, चीन और नेपाल। तो जाहिर सी बात है जब ये भारत और पाकिस्तान के बीच का सीमांत क्षेत्र है तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही सही होगा। झगड़ा भी भारत और पाकिस्तान के मध्य है सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर। सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या सिक्किम? और उत्तर सही होता है ये जम्मू कश्मीर में है सियाचिन ग्लेशियर। और इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। ये आसान था काफ़ी गेस करना, पाकिस्तान का नाम आ गया था तो। कौन सी नदी भेड़ा घाट के समीप कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है? जो लोग MPTET देने जा रहे हैं उनको पता ही होना चाहिए ये। नर्मदा, तापी, गोकक या फिर शरावती।
तो यहाँ पे सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए नर्मदा भेड़ाघाट, जो कि जबलपुर में है, मध्य प्रदेश के। MPTET वालों को ये चीज़ें पता होंगी ही। लावा के प्रभाव से, सॉरी प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? जो लावा बहता है उसकी जब वो ठंडा हो जाता है तो उसके बाद वो जो कौन सी मिट्टी जो है बन जाता है, हालांकि वो रॉक बनता है, फिर उस रॉक के बाद जो है वो सॉइल में कन्वर्ट होता है धीरे धीरे। तो वो पूरी प्रोसेस जो होती है वो यहाँ हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। कुल मिला के आपको सिर्फ उस मिट्टी का नाम बताना है। लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लैटेराइट मिट्टी। जब ज्वालामुखी वगैरह आता है, वॉल्केनो आते हैं, तब उसमें से निकलता है मैग्मा, लावा। तो चलिए देख लेते हैं सही उत्तर क्या होता है आपका। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, काली मिट्टी का निर्माण होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? असम, झारखंड, पश्चिम बंगाल या महाराष्ट्र? भील जनजाति। उत्तर सही होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी महाराष्ट्र में। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत जनसंख्या में स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य 2045 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, कब तक का कर दिया गया है? यानी कि इस नीति के अनुसार ये था कि भाई हम 2045 तक जो है भारत जो है वो जनसंख्या में स्थिरता आ जाएगी, प्राप्त कर लेगा, लेकिन इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, कौन से वर्ष तक कर दिया गया है, ये आपको बताना है। 2055, 2060, 2065 या 2070। और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका 2070 तक कर दिया गया है, 45 से बढ़ाकर कि 2070 तक जनसंख्या में स्थिरता प्राप्त होगी। भारत में कितने राष्ट्रीय जलमार्ग हैं? कुल आपको सिर्फ संख्या बतानी है यहाँ पे, 100, 311, 101 या फिर 401। तो चलिए देख लेते हैं सही उत्तर जो होता है इसका वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। टोटल 111 राष्ट्रीय जलमार्ग हैं भारत में, यानी कि नेशनल वाटरवेज जिसे कहते हैं। और इसमें जो एन डब्ल्यू यानी कि नेशनल वाटर वाटरवे वन है वो सबसे लॉन्गेस्ट वाटरवे है इंडिया का, सबसे लंबा जलमार्ग है। ठीक है, इसको आपको याद रखना है, कभी कभी पूछ लेता है कि सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा है। भारतीय खनिज पदार्थों का भंडारण गृह कहलाता है क्या? मालवा मतलब कि कौन सी जगह है जिसको हम भारतीय खनिज पदार्थों के भंडार गृह कह सकते हैं या कहा जाता है? मालवा का पठार, दक्कन का पठार, लद्दाख का पठार, छोटा नागपुर का पठार। पठार मतलब प्लेट्यू। और इसके लिए जो सही उत्तर होता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, छोटा नागपुर का पठार। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? बन्नरघट्टा जैविक उद्यान बंगलुरु, राष्ट्रीय पशु उद्यान कोलकाता, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जोरहट या फिर इनमें से कोई नहीं।
और उत्तर सही होता है बन्नरघट्टा जैविक उद्यान बंगलुरु में। तो बिल्कुल ये सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है क्या? कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक, पंजाब से लेकर दिल्ली तक, मध्य प्रदेश का क्षेत्र या उड़ीसा का बालागीर क्षेत्र? और उत्तर सही होता है आपका ऑप्शन नंबर एक, कच्छ से लेकर पंजाब हरियाणा तक, ये भारत के सबसे कम वर्षा का क्षेत्र है। तो ये हम इसी तरह से हमारे कुछ क्वेश्चंस जो थे सेलेक्टेड क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। I just hope कि आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.